Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, कर्नाटका स्टेट का counseling के लिए शेड्यूल जारी हो चुका है और इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करने के लिए लिंक भी एक्टिव हो चुका है। तो यह एक ओपन स्टेट है। कर्नाटका के private medical college में अदर स्टेट कैंडिडेट admission ले सकते हैं। तो मैं आपको इस वीडियो में यह बताऊंगा कि क्या है इसका शेड्यूल और ऑनलाइन application form हम स्टेप बाय स्टेप कैसे फिल कर सकते हैं और इसमें क्या-क्या प्रॉब्लम आती है, साथ में इसका भी मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा। इसके बाद नेक्स्ट क्या एक्शन होगा application form फिल करने के बाद, उसके बारे में भी मैं आपको जानकारी दूंगा। तो अगर आप स्टेट counseling के बारे में या फिर ऑल इंडिया counseling के बारे में और कुछ जानकारी चाहते हैं तो आप हमारी बुक भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.com से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप हमारे पेड counseling लेना चाहते हैं तो बुक डाउनलोड करने के बाद हमारी टीम आपसे संपर्क कर लेगी, तो आप हमारी पेड counseling भी ले सकते हैं। अब हम जैसे ही इसकी वेबसाइट पर विजिट करते हैं, यहाँ पर हम इंग्लिश वर्जन चूज कर लेते हैं लैंग्वेज। यहाँ पर हमें यूजी नीट 21 का पोर्टल मिलेगा। इस पर अलग-अलग टैब्स हैं, नोटिफिकेशन का है, UG NEET 21 online application link है, इंफॉर्मेशन बुलेटिन है, इसके बाद शेड्यूल है। तो सबसे पहले हम शेड्यूल पर क्लिक करके एक बार इसका शेड्यूल देख लेते हैं। तो इसकी जो एप्लीकेशन फिल करने की लास्ट डेट है वो सेवनटीन्थ दिसंबर 21 है। registration fees एटीन्थ दिसंबर तक कंप्लीट कर सकते हैं। इसमें जो कर्नाटका स्टेट के कैंडिडेट हैं, स्पेशल कैटेगरी के सर्टिफिकेट उनको सेवनटीन एटीन्थ को के ई ऑफिस में उनका वेरिफिकेशन करवा सकते हैं। वो जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं कर्नाटका स्टेट के, medical एग्जाम सेवनटीन्थ और एटीन्थ को करवा सकते हैं। जो नॉन कर्नाटका स्टेट कैंडिडेट हैं, यानी कि अदर स्टेट कैंडिडेट हैं, private कॉलेज में admission लेना चाहते हैं, उनके डॉक्यूमेंट्स अपलोड होंगे, वो 15 से 20 तक होंगे। क्या-क्या अपलोड होंगे ये मैं आपको लास्ट में बताऊंगा इस वीडियो में। इसके बाद जो कर्नाटका लैंग्वेज का टेस्ट होता है, जो कर्नाटका स्टेट के कैंडिडेट हैं उनके लिए वो एटीन्थ दिसंबर 21 को होगा। और इसके बाद वेरिफिकेशन स्लिप है वो के ई की वेबसाइट से आप 28 से 30 दिसंबर 8 बजे तक डाउनलोड कर सकते हैं इसको। तो ये तो था इसका शेड्यूल। अब एक बार इसका हम ऑनलाइन फॉर्म फिल करने के लिए स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस जान लेते हैं। तो यहां पर यूजी नीट 21 के ऑनलाइन एप्लीकेशन लिंक पर क्लिक करेंगे।
तो हमारे पास दो ऑप्शन मिलेंगे, एक तो कैंडिडेट लॉगिन का मिलेगा, अगर हमने ऑलरेडी registration कर रखा है तो कैंडिडेट लॉगिन पर क्लिक करेंगे, अगर registration नहीं किया है तो यहाँ पर न्यू यूजर पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही न्यू यूजर पर क्लिक करेंगे, हमारे से पूछा जाएगा कि क्या आपने U G C E T twenty one के लिए अप्लाई कर रखा है पहले। तो कर्नाटका स्टेट में ये इसके registration पहले हो जाते हैं, जिसमें इंजीनियरिंग एग्जाम के लिए और admission के लिए और बाकी कोर्सेज में admission के लिए ये एग्जाम लगता है, उस समय registration करते हैं। तो ये कर्नाटका स्टेट के कैंडिडेट जिन्होंने इसके लिए registration कर रखा है वो यस करेंगे, अदर स्टेट के कैंडिडेट इसमें नो कर देंगे। तो इसमें नो करने के बाद में ये स्टेप्स आगे आगे ओपन होते जाते हैं। यहाँ पर हमने इंडियन करना है, तो जैसे ही हमने इंडियन यस सेलेक्ट करेंगे हम इसमें, इसके बाद में आगे रोल नंबर फिल करने हैं आपके। तो आप जैसे ही यहाँ नीट के रोल नंबर फिल करेंगे, आपका जो यूजी में नेम था इसमें यूजी नीट में, वो यहाँ नेम अपने आप अपेयर हो जाएगा, फादर नेम हो जाएगा, मदर नेम हो जाएगा, जेंडर आपने यहाँ सेलेक्ट करना है, डेट ऑफ बर्थ ऑटोमेटिक आ जाएगी और नीट स्कोर भी ऑटोमेटिक आ जाएगा यहाँ पर। इसके बाद में आपने यहाँ मोबाइल नंबर फिल करना है, वैलिड ईमेल आईडी फिल करनी है। उसके बाद में आपने एट करेक्टर से ज़्यादा पासवर्ड यहाँ पर ये बनाना है, पासवर्ड क्रिएट करना है, जिसमें एक जो कैपिटल लेटर होगा, उसके बाद में स्मॉल लेटर होगा, स्पेशल करेक्टर होगा और फिगर होंगे। तो इस प्रकार का आप इसमें पासवर्ड ये क्रिएट करें और री इंटर पासवर्ड कर दें उसको। इसके बाद में सेलेक्ट सीक्रेट क्वेश्चन आपने इनमें ड्रॉप डाउन में सेलेक्ट करना है। तो इसमें आते हैं कि आपका नाम, मदर नेम क्या है, तो कई प्रकार के क्वेश्चन है, उसका आंसर दे दें, उसको लिख लें, क्योंकि ये आपको बाद में काम आता है। अगर आप पासवर्ड वगैरह भूल जाते हैं तो उस समय ये काम में आता है। उसके बाद में आपने ये जो कैप्चा है ये फिल करना है और registration पर क्लिक करना है। जैसे ही आप registration पर क्लिक करेंगे, इस प्रकार का मैसेज शो होगा। यहाँ पर आपको यूजर आईडी मिलेगा, वो यूजर आईडी आपने कहीं नोट कर लेना है और पासवर्ड जो आपने क्रिएट किए हैं वो भी आपने नोट कर लेने हैं। इसके बाद में आपने फिर यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करना है। यूजर आईडी और पासवर्ड फिल करने के बाद, कैप्चा कोड फिल करने के बाद में लॉगिन पर क्लिक करना है वापस वेबसाइट पर आकर के। जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको ये फॉर्म, एक तो जनरल डिटेल्स फिल करनी है, उसके बाद एकेडमिक डिटेल्स फिल करनी है, उसके बाद रिजर्वेशन, ये कर्नाटका स्टेट वालों के लिए, लेकिन इसके कुछ आपने पार्ट्स फिल करने हैं, स्टडी डिटेल्स फिल करनी है, फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने हैं, इसके बाद में डिक्लेरेशन पर टिक करना है, पेमेंट करना है और एप्लीकेशन का प्रिंट ले लेना है। तो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर एप्लीकेशन डिटेल्स के बारे में। तो एप्लीकेशन डिटेल्स हमने यहाँ फिल करनी है। तो एप्लीकेशन डिटेल्स हम फिल करने के लिए यहाँ पर हमारे पास में जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पहले जो registration के टाइम में हमने जो डिटेल्स फिल की थी वो ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगी। रोल नंबर आ जाएंगे नीट के, स्कोर आ जाएगा, कैंडिडेट नेम आ जाएगा, फादर नेम आ जाएगा, डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा। ये सारी डिटेल यहाँ पर जो हमने फिल कर रखी है वो आ जाएगी। अब इसमें quota under which you are applying for, आप किसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं, कर्नाटका स्टेट से हैं, अगर आप कर्नाटका स्टेट के डोमिसाइल्ड कैंडिडेट हैं तो कर्नाटका करना है, अगर नॉन कर्नाटका है, अदर स्टेट से हैं तो नॉन कर्नाटका करना है। मैं यहाँ पर नॉन कर्नाटका कर देता हूं। तो जैसे ही मैं यहाँ पर नॉन कर्नाटका करूंगा, यहाँ सेलेक्ट एलिजिबिलिटी क्लास कोड में यहाँ वाई अपने आप सेलेक्ट हो जाएगा। अगर कर्नाटका स्टेट है से हैं तो इसमें एलिजिबिलिटी कोड के लिए अलग-अलग कोड दे रखे हैं ए से लेकर के, तो आप वो कोड दे सकते हैं। नॉन कर्नाटका जैसे ही सिलेक्ट करेंगे इसमें वाई अपने आप सेलेक्ट हो जाएगा। इसके बाद में अगर आपने कर्नाटका स्टेट से टेंथ पास की है तो यहाँ यस कर दें, अदरवाइज नो कर दें। यहाँ पर मैं यहाँ नो कर रहा हूं यहाँ पर। इसके बाद में ट्वेल्थ अगर कर्नाटका से कर रखी है तो यस कर दें, अदरवाइज नो कर दें। मैं यहाँ पर नो कर रहा हूं क्योंकि मैं अदर स्टेट से अप्लाई कर रहा हूं। इसके बाद में आपने कर्नाटका स्टेट में कितने साल की स्टडी की है, अगर आप कर्नाटका स्टेट से हैं, जितनी ईयर आपने कर्नाटका स्टेट में स्टडी की है वो यहाँ फिल कर दें। मैं यहाँ पर जीरो सेलेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि मैंने राजस्थान से स्टडी की है तो मैं यहाँ पर जीरो सेलेक्ट कर रहा हूँ। अभी क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन बोर्ड यहाँ पर सेलेक्ट करना है, तो जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे तो मैं यहाँ पर आउटसाइड कर्नाटका टेन प्लस टू कर रहा हूं, ये सिलेक्ट कर रहा हूं क्योंकि मैंने कर्नाटक के आउटसाइड से किया है इसलिए मैं ये सेलेक्ट कर रहा हूं। इसमें अभी स्टेट फिल करना है जिससे हमने किया है, ट्वेल्थ पास किया है तो मैंने राजस्थान से किया है, तो मैं यहाँ पर ड्रॉप डाउन में राजस्थान कर देता हूं यहाँ पर। अब जब मैं राजस्थान कर रहा हूं तो यहाँ पर हमारे को डिस्ट्रिक्ट, तालुक वगैरह ये फिल करने की आवश्यकता नहीं है, ये सिर्फ कर्नाटका स्टेट करेंगे तभी ये हाईलाइट होगा, अदरवाइज ये हाईलाइट नहीं होगा इसमें। इसके बाद में पीयूसी, ये इसमें हम पीयूसी स्टूडेंट रोल नंबर अगर नहीं है तो नो कर देंगे क्योंकि हम अदर स्टेट से हैं इसलिए नो कर देंगे। और ट्वेल्थ के जो पासिंग ईयर है वो यहाँ पर हम डाल देंगे इसमें। ये डालने के बाद में अगर आप डालना चाहें tenth state registered sorry register number तो यहाँ डाल सकते हैं मार्कशीट पर जो लिखे हैं। उसके बाद में आपने नेक्स्ट करना है। तो जैसे ही आप नेक्स्ट करोगे हम नेक्स्ट स्टेप पर आ जाएंगे, रिजर्वेशन के स्टेप पर। तो इसमें जैसे ही हम रिलीजन पर क्लिक करेंगे, यहाँ हिंदू कर दूंगा मैं, आप जिस आपका जो भी रिलीजन है वो उस पर आप क्लिक कर दें। इसके बाद में कास्ट लिख दूंगा मैं यहाँ पर। वैसे ये कर्नाटका स्टेट के लिए रिजर्वेशन कर्नाटका स्टेट के लिए ही होता है, अदर स्टेट कैंडिडेट को कोई वहां रिजर्वेशन लागू नहीं होता है। फिर भी ये कंडीशन फिल करने के बाद ही आगे, ये डिटेल्स फिल करने के बाद ही आगे फॉर्म अप्लाई होता है। एनुअल इनकम मैं लिख दूंगा। इसके बाद में एलिजिबिलिटी में यहाँ general candidate, general merit select कर देंगे। ऑटोमेटिक आउटसाइड कर्नाटका के लिए यहाँ जनरल मेरिट आ जाएगी, सेलेक्ट your eligible reservation में जनरल मेरिट आ जाएगी ऑटोमेटिक, उस पर क्लिक कर देंगे हम। इसके बाद में ये डिटेल आपको inter caste certificate number fill नहीं करना है, inter income certificate number fill करने की आवश्यकता नहीं है। बाकी इसमें और कोई सा आपको फिल करने की आवश्यकता नहीं है। इसमें आप नो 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 सेलेक्ट कर दें आप तीनों में, अगर ये तीनों आपके लिए नहीं है तो तीनों में नो सेलेक्ट कर दें। इसके बाद में इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। अगर आप आउट स्टेट से हैं, कर्नाटका से हैं, तो आपके पास अगर कोई सर्टिफिकेट है एनसीसी वगैरह का तो इसमें कर सकते हैं। आउट स्टेट से हैं तो करने की आवश्यकता नहीं है। इसमें क्या आप रिलीजियस माइनॉरिटी कोटा के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, क्लेम करना चाहते हैं, तो मैं आपको बता दूं कि जो अदर स्टेट कैंडिडेट हैं वो सेंट जॉन में अगर admission लेना चाहते हैं और वो क्रिश्चियन माइनॉरिटी से हैं, उनके पास सर्टिफिकेट है तो वो यस कर सकते हैं। बाकी अदरवाइज जो ये क्लेम नहीं करना चाहते वो नो पर क्लिक कर दें यहाँ पर, तो ये नो पर क्लिक कर दें। नेक्स्ट ऑप्शन में भी आप नो पर क्लिक कर सकते हैं और एनआरआई कैंडिडेट नहीं है तो नो पर क्लिक कर दें। इसके बाद में यहाँ तीन ऑप्शन आते हैं, सेव का भी आता है, मॉडिफाई का आता है, प्रीवियस पेज में जाना चाहते हैं वो भी है, और नेक्स्ट पेज में जाना चाहते हैं तो मैं नेक्स्ट में क्लिक करूंगा। यहाँ पर हमें स्टडी डिटेल्स फिल करनी है। वैसे ये कर्नाटका स्टेट कैंडिडेट के लिए होती है, लेकिन अदर स्टेट कैंडिडेट भी इसको फिल करते हैं, तभी ये फॉर्म आगे प्रोसीड होता है। तो इसमें अलग-अलग दी हुई है। सबसे पहले नेम ऑफ स्कूल एड्रेस देना है इस बॉक्स में, उसके बाद में कौन सी क्लास में पढ़ाई की है वो देना है, और कौन से ईयर से आपने स्टडी की है, कौन से ईयर तक की है, और पासिंग ईयर देना है इसमें। तो ये क्या है कि फर्स्ट से लेके ट्वेल्थ तक इसमें आप ये डिटेल फिल कर दें। इसमें आगे ऑप्शन एडिट का ऑप्शन भी आता है, डिलीट का भी आता है, सेव का भी आता है। एक बार डिटेल फिल करने के बाद जैसे ही सेव करेंगे, नेक्स्ट में ड्रॉप डाउन फिर से आ जाएंगे, तो इसमें फिर से डिटेल फिल कर दे। मैं यहाँ पर इस प्रकार से आ, मैंने डिटेल फिल कर दी है इसमें फर्स्ट से लेके लास्ट तक इस प्रकार से ये डिटेल फिल कर दी है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर क्लिक करेंगे, तो नेक्स्ट पेज पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमें फोटो अपलोड करनी है, कैंडिडेट की फोटो अपलोड करनी है, कैंडिडेट के सिग्नेचर अपलोड करने हैं और पेरेंट्स के सिग्नेचर अपलोड करने हैं।
यहाँ पर इसमें स्पेसिफिकेशन दे रखा है कि कितने केबी में आपने फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने हैं, ये आप इसमें पढ़ लें कौन कितने केबी में करने हैं। इसके बाद में फिर मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ जो इमेज की साइज है वो 40 केबी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। सिग्नेचर की जो साइज है वो 40 केबी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए इसमें। इसके बाद में जो फोटो की साइज है वो भी इसमें फोटोग्राफ की साइज भी 5 केबी से 40 केबी के बीच में है। तो इस प्रकार से आप इसको अपलोड कर दें, जैसे आपने नीट के फॉर्म में अपलोड किया था फोटो सिग्नेचर, उसी प्रकार से इसमें एक पेरेंट्स के सिग्नेचर होंगे, एक कैंडिडेट के होंगे और कैंडिडेट का फोटो होगा। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर डिक्लेरेशन आएगा। डिक्लेरेशन पर यहाँ टिक कर देंगे। टिक करने के बाद में नेक्स्ट स्टेप पर करेंगे, फाइनल मॉडिफाई सबमिशन पर क्लिक कर देंगे और नेक्स्ट पेज पर क्लिक करेंगे तो यहाँ लिखा आएगा declaration successfully proceed to payment. अब हमारा एप्लीकेशन तो हो गया है, अभी हमने पेमेंट करना है यहाँ पर। तो पेमेंट करने के लिए हमने पेमेंट ऑप्शन पर क्लिक करना है तो पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। उसमें यहाँ पर हमें वन थाउजेंड रुपीज पेड करने हैं अदर स्टेट कैंडिडेट के लिए। कर्नाटका स्टेट के लिए जनरल के लिए वन थाउजेंड है और जो रिजर्व कैटेगरी है उनके लिए फाइव हंड्रेड रुपीज हैं। तो इस प्रकार से ये वन थाउजेंड रुपीज पेड करके आप इसको डेबिट कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से पेड कर सकते हैं। जैसे बाकी एप्लीकेशन fees पेड करते हैं, registration fees पेड करते हैं, सेम प्रोसीजर इसमें भी है। ये पेड करने के बाद में आपने इस application form का प्रिंट ले लेना है। तो प्रिंट लेकर के इसको फ्यूचर रेफरेंस के लिए रख लेना है। अब इसके बाद में ये आपका application form भी कंप्लीट हो गया, registration fees भी डिपॉजिट कर दी आपने। इसके बाद में 15 दिसंबर से लेकर 20 दिसंबर तक आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। जो नॉन कर्नाटका स्टेट के हैं उनको जो अपलोड करने हैं डॉक्यूमेंट्स, वो एक सिंगल पीडीएफ में टेंथ की मार्कशीट, नीट का स्कोर कार्ड और ट्वेल्थ की मार्कशीट, तीन डॉक्यूमेंट्स ये आपको एक सिंगल पीडीएफ में अपलोड करने हैं। जैसे ही आप लॉगिन करोगे, अपलोड करने के लिए, डॉक्यूमेंट्स अपलोड के लिए वहां पर आपको लिंक मिल जाएगा। उस लिंक पर क्लिक करके ये एक सिंगल पीडीएफ फाइल में आपको ये तीनों डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। तो ये डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद में केईए द्वारा इसको वेरीफाई किया जाएगा। जैसे आपके डॉक्यूमेंट्स सही हैं तो ठीक है, आपकी एक लिस्ट पब्लिश कर दी जाएगी। जिन जिन कैंडिडेट के डॉक्यूमेंट्स वेरीफाइड हो चुके हैं उनकी लिस्ट डिक्लेयर कर दी जाएगी और जिनके कोई कमी है डॉक्यूमेंट्स में उनकी भी लिस्ट पब्लिश कर दी जाएगी। तो वो एक समय दिया जाएगा, उस समय के अनुसार उसको डॉक्यूमेंट्स को सही करके दोबारा से अपलोड का मौका दिया जाएगा और इसके बाद में वेरीफाई कर दिया जाएगा। तो जैसे ही डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हो जाएंगे उसके बाद एक सीक्रेट की मिलेगी। वो सीक्रेट की मिलने के बाद ही आप चॉइस फिल कर सकते हैं। तो ये आगे की स्टेप है। जो सीक्रेट की होगी वो उस समय जब डाउनलोड होगी तब आपको बता देंगे कि कब सीक्रेट की डाउनलोड हो रही है। इसके बाद में आप डॉक्यूमेंट्स आपके वेरीफाई हो गए तो वेरिफिकेशन स्लिप भी आपको 28 से 30 दिसंबर तक अवेलेबल होगी केईए की वेबसाइट पर। तो ये कर्नाटका स्टेट का पूरा प्रोसेस था जो मैंने आपको समझा दिया गया है। और अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं। वैसे अभी फिलहाल इसके कर्नाटका स्टेट के फॉर्म में कभी-कभी बीच में सर्वर में प्रॉब्लम आ रही है तो फिर से आपको लॉगिन करके फिर स्टेप पूरा करना है, फिर प्रॉब्लम आ जाती है तो फिर से लॉगिन करके स्टेप पूरे करके आपने application form फिल करना है। तो ये प्रोसेस था पूरा। बाकी अपडेट मिलेगी बाकी स्टेट्स के बारे में, ऑल इंडिया के बारे में, तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। मिलेंगे नए वीडियो में नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।